जिसकी भी आमदनी यहां जो आदिवासी भाई आए हैं दलित भाई आए हैं आप अच्छी तरह सुनिए जिसकी भी आमदनी 12,000 रुपे प्रती महीना से कम है जिसकी भी आमदनी 12,000 रुपए प्रती महीने से कम है उसके बैंक अकाउंट में साल के 72,000 रुपए जाने वाले हैं और उस दिन तक जाएंगे जिस दिन तक उस व्यक्ति की आमदनी 12,000 रुपए प्रती महीने से कम की होगी जिस दिन उसकी आमदनी 12,000 रुपए प्रती महीने से जादा होगी उसको नियाई योजना का पैसा नहीं मिलेगा मगर उस दिन तक नियाई योजना का पैसा हर महीने हर साल उसके बैंक अकाउंट में सीधा जाएगा मुझे यहां बहुत पुछ दिख रहे हैं थोड़ी महिलाइ दिख रही हैं मुझे गुस्सा मत हो ना मैं साफ बोल देता हूँ नियाई योजना का पैसा पांच करोड बैंक अकाउंट में जाएगा मगर महिलाओं के बैंक अकाउंट में जाने वाला है मुझे बाद में मत बताना ये क्या कर दिया आपने महिलाओं को पैसा दे दिया वो आपके बीच में उनके बीच में मेरा काम 72,000 रुपए पांच करोड परिवारों के बैंक अकाउंट में 25 करोड लोगों को देने का है मैं अपना काम पूरा कर दूँगा क्यों करूंगा क्योंकि नरेंद्र मोदी जी ने हिंदुस्तान की जंता से जूट बोला हिंदुस्तान के जंता को कहा तब 15,000,000 रुपए दूँगा जूट था 3,60,000 रुपए की सचाई है इससे हिंदुस्तान को फाइदा होगा और नियाय मिलेगा पांच साल नरेंद्र मोदी ने अन्याय की सरकार चलाई हम न्याय की सरकार चलाएंगे अब चलिए थोड़ी किसानों की बात करते हैं मैंने नीरव मोदी, मेहूल चोकसी विजय मालिया ललित मोदी की बात की और मैंने आप से कहा कि देखिए इनका लाखों करोर रुपए कर्जा माफ हुआ ठीक है कमलनाज जी ने गेलोड जी ने बगेल जी ने दस दिन के अंदर मध्य प्रदेश राजिस्तान चछतिस गड़ में कर्जा माफी कर दी मगर एक बात बची एक बात बची कालिमत बचाईए कौनसी बात बची निरव मोधी कर्जा लिया उसने वापिस नहीं दिया वो जेल के अंदर है या बाहर अंदर बाहर बाहर विजे मालिया दस हजार करोर रुपए कर्जा लिया अंदर बाहर अने लंबानी पैंतालेस हजार करोर रुपए कर्जा तीस हजार करोर रुपए चोरी का पैसा अंदर बाहर ठीक है अब अगर यहां का किसान आप लाकों करोर रुपए छोड़िए अगर यहां का किसान रीवा का किसान दस हजार रुपए कर्जा लेता है और वापिस नहीं देता वो जेल के अंदर होता है या बाहर अंदर तो यह आपको बात सही लगती है क्या कि हिंदुस्तान के चोर जेल के बाहर चोकिदार उनकी मदद करे और हिंदुस्तान के इमानदार किसान जेल के अंदर Congress Party को ये बात अच्छी नहीं लगी मुझे ये बात अच्छी नहीं लगी रीवा की जनता को ये बात अच्छी नहीं लगी तो हमने कानून बदलने की बात की मैनिफेस्टों में एक लाइन लिख दी है रीवा के किसानों सुनिए 2019 में चुनाओ जीतने के बात रीवा मध्यप्रदेश हिंदुस्तान का कोई भी किसान करजा ना लोटाने के लिए जेल में नहीं डाला जा सकेगा एक लाइन नियाए नरेंद्र मोदी जी अगर आप चाहते हो कि हिंदुस्तान का किसान 20,000 रुपे के लिए जेल जाए तो पहले आप उस चोर अनिल अमानी को जेल में डालो उस चोर नीरभ मोदी को जेल में डालो उस दिन तक जिस दिन तक वो बाहर गुमेंगे उस दिन तक हिंदुस्तान का किसान भी जेल में नहीं मिलेगा वो भी बाहर गुमेगा सबसे बड़ा दोका किसानों को नहीं, दुकानदारों को नहीं, सबसे बड़ा दोका युवाओं को, दो करोड युवाओं को हर साल मैं रोजगार दूँगा, नरेंद्र मोदी के शब्द। सचाई, 24 घंटे में 27,000 युवाओं से नरेंद्र मोदी जी की सरकार रोजगार चीनती है, हर 24 घंटे, लाकों करोडों युवाओं से नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने रोजगार चीना, मैंने पता लगाया, बेरोजगारी का समय, 45 साल से सबसे जादा बेरोजगारी, और 22 लाक सरकारी नौकरिया आज खाली पड़ी हैं, मैं आपको गैरंटी देता हूँ, एक साल के अंदर 22 लाक सरकारी नौकरी आपके हवाले कर दी जाएगे, 10 लाक युवाओं को पंचायतों में रोजगार दिया जा सकता है, 10 लाक युवाओं को सरकार, मिंटों में, नरेंद्र मोदी की सरकार, 10 लाक युवाओं को पंचायत तो में रोजगार देगी रिवा के युवा अलग-अलग बिजनिस खोलना चाते है मगर पर्मिशन की जरुवत होती है सरकारी ओफिस में जाना पड़ता है पर्मिशन मांगना पड़ता है एक ओफिस में जाओ पर्मिशन मांगो दूसरे आफिस में जाओ, तीसरे में, चोते में, हर आफिस में घंटे बैठो, पर्मिशन लो, छे साथ महीने लगते हैं, पता लगता है कि पूरा का पूरा पैसा, फॉर्म बरने में, पर्मिशन लेने में चला गया, बिजनस चालो नहीं हो हमने निन्ने लिया है, युवाओं के हाथ मजबूत करने के लिए, 2019 चुनाव जीतने के एकदम बाद हिंदुस्तान के कोई भी युवा को, किसी भी युवा को, रीवा के किसी भी युवा को, बिजनस चालू करने के लिए, किसी सरकारी डिपार्टमेंट से पर्मिशन लेने क जरूरत नहीं होगी आप अपना बिजनस चालू करो व्यापार शुरू करो युवाओं को रोजगार दो जो ज़ादा युवाओं को रोजगार देगा उसको बैंक लोन मिलेगा बैंक का पैसा मिलेगा ने लंबानी को नहीं मिलेगा और तीन साल बाद तीन साल बाद जब आपका बिजनस त्यार हो जाएगा जब आपके पास दस, पंद्रा, बीस, तीस, चालिस लोग काम करेंगे आपके साथ हिंदुस्तान की मदद करेंगे तब आप सरकार के पास जाना, कहना तीन साल पहले मैंने बिजनस चालू किया था अब मेरे साथ बीस, तीस, लोग काम करते हैं मैंने हिंदुस्तान को रोजगार देने का काम किया अब आप जो परमिशन देना चाहते हों मुझे देदो असानी से आपको परमिशन मिल जाएगा ये हम आपके लिए करना चाहते हैं देखिए आपके सामने एक निड़ने है एक तरफ पंद्रा लाक रुपए का जूप दूसरी तरफ तीन लाक साथ हजार रुपए की सच्चाई नियाय योजना एक तरफ दो करोड युवाओं को रोजगार देने का काम दूसरी तरफ लाकों युवाओं को नियाय योजना का फाइदा वियापारियों को नियाय योजना का फाइदा बाइस लाक सरकारी नौक्रिया दस लाक पंचायतों में नौक्रिया यह सचाई है सचाई हम कर सकते हैं खोकले वाइने हम आपसे नहीं करें मैं यहाँ आके आपको जूट नहीं बोलूँगा आप याद रखिए आदिवासी भाई, किसान भाई आप याद रखिए आपकी जमीन की लड़ाई कौन लड़ा था कौन सी पार्टी लड़ी था जमीन अधिकरन बिल ट्राइबल बिल पेसा कानून जल जंगल जमीन की रक्षा किस ने की कौन्गरिस पार्टी ने की हम सब ने की मिलकर आपका जो हक है उसके लिए हम लड़े और नरेन रमोदी जी ने पेसा कानून को कमजोर किया ट्राइबल बिल को कमजोर किया जमीन अधिकरन बिल को कमजोर किया जहां भी उनको बॉका मिलता है, अम्बानी जी को अदानी जी को आपकी जमीन उठा के दे देते हैं। 36 गड़ जाईए, पहली बार पहली बार जमीन अधिकरन बिल में ताटा कमपनी से जमीन लेकर वापिस आधिवासियों को दी गई। अधिकरन कानून में साफ लिखा था, अगर पांच साल के अंदर कमपनी ने उद्योग नहीं खड़ा किया, फैक्टरी नहीं बनाई, तो जमीन वापिस बस्तर के आधिवासियों को दी जाएगी, हमने कानून लगू किया है। हम सिर्फ नियाए चाहते हैं, आप पांच लाग पच्पन हजार करोर रुपए पंदरा लोगों का करजा माफ करना चाहते हो, तो फिर किसानों का भी करजा माफ होगा। अगर आप उनको जेल में नहीं डालते हो, तो फिर किसान भी जेल में नहीं जाएंगे। अगर आप अने लंबानी के बच्चों के लिए हस्पताल, कॉलेज युनिवर्सिटी दे सकते हो, तो किसान के बेटे, कमजोर लोगों के बेटे, बेरोजगार युवाओं को भी हम शिक्षा और स्वास्त का काम करके देंगे। तो आप निरने आपका है, यहाँ पर युवा प्रत्याशी है, इनको जिताईए, दिल्ली में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार बनाईए, और हम आपके लिए काम शुरू करेंगे। आप सबका दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जेहन, और जो आज बाकी तो आपके लिए यहाँ नंद'm आपके लिए उन्यवाद की सरका थाबनाईए, वकला थार्त्राबभ ये, यॷ निर्च डेल करेंगे सरका दिल से झाल्समरे, इनको एम पर बनाऊे है, येता house motto बहुत पार्यात और है, इनको एम वर, बहुत बहुतर, प्रदेसमें आपके